Hello friends, welcome to our YouTube channel students life. तो board exam शुरू होने में अब केवल कुछ ही दिन रह गए हैं। तो आज हम लोग जानेंगे कि अपने board exam में हम किस तरह से अपने कॉपी में आंसर्स को लिखेंगे जिससे हमारा आंसर्स ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे और हमारे मार्क्स बिल्कुल भी कटे नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले वैसे स्टूडेंट्स जिनको 2020 में board exam देना है वे अपने राइटिंग का अभी से प्रैक्टिस करें, क्योंकि सुंदर राइटिंग रहने से मार्क्स इंक्रीज होता है, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स हमें मिलने के चांसेस रहते हैं। अब हम जानते हैं कुछ टिप्स को। तो टिप्स नंबर वन है, लिखने से संबंधित सारी सामग्री निकाल कर रख लें। सेंटर पर अपनी सीट में बैठने के बाद लिखने से संबंधित सारी सामग्री निकाल कर रख लें, जैसे पेन, पेंसिल, स्केल और भी जो भी ज़रूरी चीज़ें हों निकाल के रख ले, ताकि जब आप लिखना शुरू करें तो आपको जो चीज़ का ज़रूरत हो उसका इस्तेमाल आप जल्दी से जल्दी कर सके। इससे टाइम में बचत होती है। अब हम जानते हैं आगे टिप्स नंबर टू को। कॉपी के पहले पेज पर डिटेल अच्छे से भर लें। आंसर लिखने से पहले हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट रहता है अपने आंसर शीट के फ्रंट पेज को सही सही भरना। इसके लिए मैंने एक वीडियो भी बनाया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन पर मैं लिंक डाल दूंगा, आप उसको देख सकते हैं कि किस तरह से हम अपने आंसर शीट के फ्रंट पेज को भरते हैं। कई स्टूडेंट्स ऐसा भी सोचते हैं कि फ्रंट पेज को बाद में भर लेंगे, लेकिन बाद में हम भरना भूल जाते हैं और इससे रोल नंबर, नेम या कुछ ज़रूरी चीज़ें छूट जाती हैं। इसके बाद तीसरा टिप्स है, कॉपी के सभी पेजों में कॉलम खींच लें। अपने कॉपी का फ्रंट पेज भरने के बाद स्केल की सहायता से जहां पर हमें आंसर लिखने हैं उन सभी पेजों पर बाईं ओर कॉलम खींच लें। कॉलम की चौड़ाई स्केल की चौड़ाई जितनी ही होनी चाहिए। अब टिप्स नंबर फोर है, लिखने के लिए फाउंटेन पेन का ही प्रयोग करें। जिस पेन से परीक्षा में आंसर लिखना हो उस पेन का इस्तेमाल अपने घर पर ज़रूर कर ले। नया पेन से हमें बोर्ड परीक्षा में कॉपी नहीं लिखनी चाहिए, क्योंकि नया पेन से लिखते समय स्पीड थोड़ी धीमी हो जाती है और पुराना पेन से जब हम लिखते हैं तो स्पीड थोड़ी बढ़ जाती है। तो इससे हमें दो फायदा होता है, पहला कि प्रश्न नहीं छूटेंगे और दूसरा कि राइटिंग अच्छी होगी तो नंबर अच्छे मिलेंगे। इसलिए पुराने पेन से हमें लिखनी चाहिए और लिखते समय फाउंटेन पेन का ही उपयोग करें, जेल पेन का उपयोग ना करें। अब टिप्स नंबर फाइव है, प्रत्येक उत्तर में हेडिंग जरूर डालें। यानी कि जब भी हम कोई आंसर लिखेंगे तो क्वेश्चन नंबर को ऊपर में आप जरूर लिख लें।
जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और कॉलम के लेफ्ट साइड में क्वेश्चन नंबर साफ-साफ लिखे। इस तरह से उत्तर लिखने पर उत्तर अट्रैक्टिव लगता है और कॉपी चेक करते समय कॉपी चेकर को समझने में भी आसानी होती है, जिसका लाभ आपको ज़रूर प्राप्त होता है। अब हम आगे जानते हैं टिप्स नंबर सिक्स को। प्रत्येक उत्तर की समाप्ति पर उसके नीचे एक लाइन खींच दे। हर एक प्रश्न का उत्तर समाप्त होने के बाद उसके नीचे एक लाइन खींच दे, जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। ऐसा करने से आपके प्रत्येक प्रश्न का उत्तर स्पष्ट तथा अलग-अलग दिखाई देंगे। इस चीज़ से कॉपी चेकर बहुत प्रभावित होता है। इसके बाद टिप्स नंबर सेवन है, किसी भी प्रश्न में ज़रूरत से ज़्यादा समय न लगाएं, अर्थात किसी एक ही प्रश्न में अधिक समय न लगाएं, अन्यथा दूसरे प्रश्न छूट जाएंगे। मतलब किसी भी प्रश्न में ज़रूरत से ज़्यादा न लिखें, जितना पूछा गया हो उतना ही उत्तर दे, क्योंकि ज़्यादा लिखने से आपको अंक ज़्यादा नहीं मिलेंगे, लेकिन समय ज़्यादा लग जाएगा। टिप्स नंबर एट है, अपने शब्दों को ठीक से लिखें, अर्थात कॉपी में सीधा लिखें, शब्दों को बहुत पास-पास सटाकर ना लिखें और ना ही अधिक दूर-दूर लिखें। कुछ लोग शब्दों को बहुत पास-पास लिख देते हैं तो कुछ लोग कॉपी को भरने के लिए दूर-दूर लिख देते हैं, तो ऐसा बिल्कुल ना करें। तो यह था आंसर लिखने का कुछ टिप्स। अब हम कुछ और बात भी आंसर लिखने से संबंधित जान लेते हैं। प्रत्येक शब्द के ऊपर की लाइन सीधी खींचे, जैसा कि अभी आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। जो शब्द आप लिखते हैं उसके ऊपर की लाइन सीधी खींचे, टेढ़ी मेढ़ी ना खींचे। टेढ़ी मेढ़ी खींचने से आपकी कॉपी सुंदर नहीं दिखती है और इससे आपको मार्क्स भी कम मिलते हैं। इसके बाद है शब्दों के बीच की दूरी बराबर रखें, जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। जब भी आप आंसर लिखें तो कोशिश करें कि शब्दों के बीच की दूरी समान रहे। मैथमेटिक्स के क्वेश्चंस में यदि बराबर लगाना पड़ रहा है तो प्रत्येक बराबर सीधी लाइन में रखें, कोई बराबर इधर उधर ना रखें। इसके बाद है हेडिंग को अंडरलाइन जरूर करें। जहाँ जहाँ आप उत्तर में हेडिंग डाल रहे हैं वहाँ अंडरलाइन जरूर करें, इससे आंसर देखने में सुंदर लगेगा, जैसा कि अभी आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। इसके बाद अगर कोई शब्द गलत हो जाए तो उसमें बहुत ज़्यादा पेन न चलाएं, एक बार बस आप इस तरह से काट लें। तो इस तरह की और भी वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल students life को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.